Welcome to Ishani videos. Bhagya Lakshmi के आने वाले एपिसोड में अब शुरू होने वाली है काफी तगड़ी फाइट। पुलिस वालों की एंट्री के साथ साथ यहां पर बाकी सभी पॉलिटिशियंस अब दुम दबाते हुए भागते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ यहां पर ऋषि और लक्ष्मी मिलकर बाकी सभी लोगों की जान बचाएंगे। शालू के एंट्री करने के बाद में अब कहानी पूरी तरह से बदलने वाली है और आने वाले एपिसोड में मलिश्का एक नई चाल चलकर अब यहाँ पर ऋषि और लक्ष्मी को अलग करने की कोशिश करने वाली है। लेकिन क्या वो कामयाब हो पाएगी? क्या यहाँ पर ऋषि और लक्ष्मी को अलग करने में मलिश्का यहां पर फिर से बलविंदर का साथ लेगी? आखिर में क्या होगा खास आने वाले एपिसोड में? क्या ऋषि और लक्ष्मी यहां पर पूरी तरह से अलग हो जाएंगे? क्या दिखाया जाएगा खास? चलिए सारी बातों के आपको जवाब देते हैं इस वीडियो के अंदर। उसे बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हम 1 मिलियन के बहुत ज्यादा नजदीक है, आपका एक सब्सक्राइब हमारी बहुत मदद कर सकता है और हमें मोटिवेशन मिलते रहेगी। हम आपको ऐसे ही रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट प्रोवाइड कराते रहेंगे। सबसे पहले बात करते हैं आने वाले एपिसोड के बारे में, जहां पर ऋषि और लक्ष्मी अब यहां पर एक दूसरे की मदद करते हैं। लक्ष्मी का इशारा यहां पर ऋषि समझ जाता है और लक्ष्मी मुसीबत में है ये सारी बातें जान जाता है। तभी अचानक से यहां पर होती है एक सबसे बड़ी गड़बड़। वहीं दूसरी तरफ शालू की तरफ एक यहां पर गुंडा बहुत ज्यादा आगे बढ़ रहा होता है। शालू उसे अपनी बातों में फंसाती है, उसे यहां पर पूरी तरह से अपना बनाने की बात कहती है। और आने वाले एपिसोड में सबसे बड़ा ट्विस्ट तो तब आता है जब यहां पर शालू उसे बेवकूफ बनाने में कामयाब हो जाती है। शालू ने उसे बेवकूफ बनाया और वो यहां पर बड़ी आसानी से बन भी गया। बाकी सभी लोग भी अब यहां पर बहुत अच्छे से सोच रहे हैं कि उनका प्लान अच्छे से जा रहा है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब यहां पर शालू अपना असली प्लान चलती है और उसके बाद में यहां पर उस गुंडों को बेहोश करके बाकी यहां से भाग निकलती है। और यहीं पर वो बाकी सभी लोगों को आगाह करती है कि आखिर में यहां पर सबसे बड़ा खतरा है और वो ढूंढने की कोशिश करती है लक्ष्मी को, जिसमें यहां पर ऋषि उसका साथ दे रहा होता है। ऋषि मिलकर अब यहां पर लक्ष्मी के साथ में बाकी गुंडों को पूरी तरह से अब यहां पर चकमा देकर उस बॉम्ब को पूरी तरह से अलग ले जाने की कोशिश करता है। लेकिन ये कामयाबी उसको मिलती है या फिर नहीं, ये तो आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा। लेकिन बात यहां पर करते हैं फाइट की, तो आने वाले एपिसोड में लक्ष्मी को बचाते बचाते ऋषि अब फाइट करते हुए नजर आएगा। लक्ष्मी के ऊपर जानलेवा हमला होगा। लक्ष्मी को बचाते हुए ऋषि भी हल्का फुल्का घायल होगा, लेकिन अब आने वाले एपिसोड में लक्ष्मी को ऋषि बचा ही लेगा। लेकिन अब बात करते हैं एक और सबसे बड़े ट्विस्ट की, जो कि मलिश्का से जुड़ा हुआ है। मलिश्का यहां पर चाह रही है कि आखिर में किसी ना किसी तरह से वो लाए बीच में बलविंदर को एक बार फिर से और उसके साथ साथ ऋषि और लक्ष्मी को अलग कर दे। लेकिन बलविंदर को बीच में लाना यहां पर लक्ष्मी की शादी को तोड़ने जैसा होगा। और यहां पर फिर से एक बार बलविंदर को हटाकर साइड में अब यहां पर मलिश्का सोनल के साथ में मिलकर नया प्लान बनाती है, जिसमें यहां पर वो लक्ष्मी को ऋषि से दूर करके अब यहां पर उसकी शादी जल्द से जल्द करवाने की कोशिश की यहां पर डिमांड करती है। वहीं नीलम भी काफी ज्यादा परेशान है लक्ष्मी और ऋषि को एक साथ देखकर, क्योंकि ऋषि अब यहां पर पूरी तरह से खतरे में आएगा जब जब वो लक्ष्मी के नजदीक आएगा, क्योंकि मार्केश दोष लक्ष्मी के ऊपर जा चुका है। तो आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं आने वाले एपिसोड देखने के लिए, कमेंट करके जरूर बताना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर।